Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ Priyanka. सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये जो eye makeup look आप देख रहे हो, ये एक मैं foxy eye eyeliner makeup look मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ विद glitter eyes. एंड ये जो आईलाइनर है ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है एंड इसके साथ आप कोई सा भी आउटफिट बेयर कर सकते हैं। आप चाहते हो तो आप साड़ी पहन सकते हो, जीन्स पहन सकते हो पोनीटेल बना के, या तो फिर आप सूट भी पहन सकते हैं। एंड साड़ी एंड जीन्स पे अच्छा लगेगा ये वाला makeup look, eye makeup look. And आप देख सकते हैं आ, आ, मैंने यहाँ पे न्यूड लिप्स के साथ ये वाला फॉक्सी आईलाइनर लुक मैंने क्रिएट किया है। एंड बहुत ही न्यू तरीके का ये एक makeup है जो कि सब पे अच्छा लगेगा। एंड जो HOODED eyes वाले हैं उनके लिए ये makeup एकदम बेस्ट है। तो फिर चलिए दोस्तों देख लेते हैं ये makeup मैंने कैसे अचीव किया है। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ फेस मॉइस्चराइज़र, जो कि मैंने यहाँ पे लैक्मे पीच मिल्क मॉइस्चराइज़र लिया है। एंड ये एक बहुत ही लाइट वेट मॉइस्चराइज़र है जो कि आपकी स्किन को एकदम इंस्टेंट हाइड्रेशन कर देते हैं। एंड मैं यहाँ पे थोड़ा सा डांस कर रही थी क्योंकि मैं थोड़ा सा मज़े में थी इसीलिए। एंड मॉइस्चराइजिंग करने के बाद अच्छी तरीके से फेस को हाइड्रेशन देने के बाद आपको यूज़ करना है एक प्राइमर। एंड प्राइमर से आपकी स्किन एकदम ही ब्लर परफेक्शन हो जाते हैं एंड आपकी स्किन पे एक सॉफ्टनेस आता है, आपकी स्किन बेस makeup करने के लिए रेडी हो जाता है। एंड पोर्स को ये मिनिमाइज़ कर देता है। सो प्राइमर यूज़ करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड प्राइमर यूज़ करने से मुझे बहुत अच्छा भी लग रहा है क्योंकि ये मेरी स्किन को बहुत ज़्यादा स्मूथ कर रहा है। एंड इसके बाद मैंने लिया है एन वाई वे की फाउंडेशन। एंड एन वाई वे की फाउंडेशन में मैंने थोड़ा सा और मॉइस्चराइज़र अप्लाई किया है, मतलब मिक्स्ड कर किया है मैंने थोड़ा सा। एंड उससे क्या होता है ना, स्किन थोड़ा सा ग्लो करने लगता है जब मैं फाउंडेशन अप्लाई करूँगी तो। एंड उसके बाद मैं अच्छी तरीके से फाउंडेशन को मिक्स ब्लेंड कर रही हूँ, सॉरी सो मैं यहाँ पे ब्लेंड कर रही हूँ beauty blender से। एंड भीगा हुआ beauty blender से आपको ब्लेंड करना है अपनी फाउंडेशन को। एंड उसके बाद मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी की कंसीलर ली हूँ। स्विस ब्यूटी की कंसीलर मैं यहाँ पे अच्छी तरीके से अप्लाई करूँगी अपनी आईज़ पे। अगर आपने अभी तक ये कंसीलर ट्राई नहीं किया है तो डेफिनेटली ट्राई करें, बहुत अच्छा कंसीलर है, मेरी फेवरेट है ये कंसीलर। एंड बहुत अच्छी तरीके से डार्क सर्कल को ये हाइड कर देते हैं, एकदम फुल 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 कवरेज वाला कंसीलर है ये। एंड हाई एंड ब्रांड को भी ये टक्कर दे सकता है, इतना अच्छा कंसीलर है स्विस ब्यूटी का। एंड उसके बाद मैं कंसीलर को सेट कर रही हूँ इनसाइट कॉस्मेटिक्स की लूज़ पाउडर से। सबसे पहले मैं बेस यहाँ पे कर रही हूँ ताकि eye makeup करने में आसान हो। एंड उसके बाद मैं थोड़ा सा मार्स की आई शेडो पैलेट में से एक ब्राउन कलर लेके मैंने कॉन्टोर कर लिया है अपने फेस को अच्छी तरीके से। एंड कॉन्टोर इसी वजह से किया जाता है दोस्तों, क्योंकि कॉन्टोर से आपकी जो फेस है ना वो एक शार्प दिखने लगते हैं। एंड कॉन्टोर से आपको आपकी जो वाइट फेस हो जाते हैं बेस makeup करने के बाद, तो वो वाइटनेस कहीं ना कहीं दूर हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं एंड आपकी फेस एक आ, मतलब शेप में आ जाते हैं। सो, इसी वजह से कॉन्टोर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड कॉन्टोर को शार्प दिखाने के लिए मैं थोड़ा सा लूज़ पाउडर अप्लाई कर रही हूँ अपनी जॉ लाइन पे। सो, मैंने यहाँ पे बेस makeup अप्लाई कर लिया है, मैंने यहाँ पे आईब्रो भी डन कर लिया है, कॉन्टोरिंग भी डन है। एंड अभी मैं करूँगी eye makeup. So eye makeup के लिए मैंने यहाँ पे लिया है मार्स की आई शेडो पैलेट, जो कि है इसका नाम ओजिंग स्वैगर। एंड उनमें से मैंने एक न्यूड कलर लिया है जो कि मैं अपनी आउटर भी पे अप्लाई कर रही हूँ। एंड आउटर भी से मैंने थोड़ा सा आईलाइनर की लाइन पे भी मैंने थोड़ा सा अप्लाई किया है एंड आउटर भी पे ही मैंने थोड़ा सा अप्लाई किया है और मैंने फुल आईज़ पे इसे अप्लाई नहीं किया है, आप देख सकते हैं। एंड उसके बाद जो क्रीम शेड आप देख रहे हो उससे आप आपको थोड़ा सा और लाइट करना है इस कलर को एंड ब्लेंड करना है अच्छी तरीके से। ये क्रीम कलर बहुत फेवरेट होता है मेरा, क्योंकि ये क्रीम कलर जो है ना, इससे आप ना हर एक शेड को लाइट कर सकते हैं एंड ब्लेंड अच्छी तरीके से कर सकते हैं। अगर आपके पास लूज़ पाउडर भी नहीं है तो आप इससे अपनी कंसीलर को सेट भी कर सकते हैं, तो बहुत अच्छा होता है। एंड फुल आईलिड पे मैंने जहाँ पे मैंने गैप रखा था, मैंने वहाँ पे अपनी क्रीम कलर आई शेडो को अच्छी तरीके से लगा लिया है। एंड उसी क्रीम कलर की आई शेडो के ऊपर मैं एक शैम्पेनी गोल्डन शेड अप्लाई कर रही हूँ, जो कि एकदम ही शिमर शेड है। एंड आप देख सकते हैं एकदम ही लुक थोड़ा सा अलग सा हो गया। एंड उसके बाद मैं ठीक इसी जगह से जहाँ से मैं लाइन को ड्रॉ कर रही हूँ आईलाइनर की, मैं थोड़ा सा ऊपर की साइड से अपनी जहाँ से मेरा क्रीज लाइन स्टार्ट हो रहा है, मैं वहाँ से आईलाइनर को मैं ड्रॉ कर रही हूँ। एंड then मैं एक विंग निकाल रही हूँ। एंड मैं उस गैप को अच्छी तरीके से फिल कर रही हूँ। जिस तरीके से मैं कर रही हूँ आपको भी उसी तरीके से करना है इसे स्टेप बाय स्टेप। एंड मैं यहाँ पे विंग को अच्छी तरीके से निकाल लूँगी। एंड then मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी की आईलाइनर लिया है जो कि जेल आईलाइनर है। एंड मैं उसकी मदद से थोड़ा सा स्मच कर रही हूँ अपनी आईलाइनर लाइन पे, जहाँ पे मेरा लैश लाइन है ऊपर के साइड पे। सो मैं वहाँ पे इसे थोड़ा सा मैं ब्लेंड कर रही हूँ। एंड then ब्लेंड करने के बाद आ, मैं उस लाइन को भी ब्लेंड करूँगी जहाँ पे आपको थोड़ा सा हार्श लाइन दिख रहा है। एंड वहाँ पे मैंने ब्लेंड करने के लिए एक पेंसिल ब्रश लिया है जहाँ पे मैंने एक मैट ब्लैक कलर लिया है। एंड उस मैट ब्लैक कलर के साथ मैं उस आ, लाइन को मैं थोड़ा सा स्मच कर लूँगी हार्श लाइन को। एंड आप जहाँ से मैंने विंग क्रिएट किया है वहाँ पे मैं थोड़ा सा स्मच कर रही हूँ ताकि एक डार्क लाइन भी समझ में आए और एक स्मज लाइन भी समझ में आए। एंड ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है eye makeup में। एंड मैं जहाँ जहाँ पे कर रही हूँ आपको भी वही करना है। आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या दिखाना चाह रही हूँ आपको। एंड आपको ऊपर के साइड में भी स्मजिंग लाइन क्रिएट करना है। एंड जो डार्क लाइन क्रिएट हो के रखा है वो तो रहेगा ही। एंड उसके साथ आपको एक स्मज लाइन भी क्रिएट करना है। इससे लुक बहुत अच्छा आता है। एंड जस्ट आपको फ़र्क नज़र में आ रहा होगा। एंड आपको जितना ही लाइन खींचना है आप खींच सकते हैं। एंड आप जस्ट देख सकते हैं कि लाइन अच्छी तरीके से दिख रहा है। एंड उसके बाद आ, मैं आ, वो जो डार्क लाइन है ना वो थोड़ा सा फेड हो गया था तो इसी वजह से मैं थोड़ा सा और उसे डार्क कर रही हूँ। एंड जो स्मज लाइन है उसके आ, उसे मैं छोड़ रही हूँ। Smudge line and dark line और अच्छे तरीके से नज़र में आने के लिए मैंने ये तरीका किया। एंड उसके बाद मैं अच्छी तरीके से थोड़ा सा और शिमर आई शेडो अप्लाई कर रही हूँ। एंड then मैं यहाँ पे ब्लेंड कर रही हूँ ब्रश से अपनी आईलाइनर को। एंड ये जेल आईलाइनर है थोड़ा सा तो इसी वजह से अच्छी तरीके से ये लग भी जाते हैं, वाटर प्रूफ भी है। एंड then मैं थोड़ा सा न्यूड कलर जो मैंने लिया था क्रीज लाइन के लिए, मैं वहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ जहाँ पे मैंने वो लाइन क्रिएट किया था, मैंने स्मच किया था, वहाँ पे मैं थोड़ा सा अप्लाई कर रही हूँ। एंड that's set. And इसके बाद मैं थोड़ा सा ग्लिटर अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप ऐसे भी आइज़ को छोड़ सकते हो, अगर आप सुबह के टाइम पे ये लुक कर रहे हो तो। एंड मैं ग्लिटर अप्लाई कर रही हूँ कुछ इस तरीके से। एंड आपको जो भी कलर पसंद है ना, आप अपनी क्रीज पे अप्लाई कर सकते हैं, आउटर भी पे। मैंने तो यहाँ पे न्यूड अप्लाई किया है, आप चाहते हो तो आप ऑरेंज भी अप्लाई कर सकते हैं, येलो भी अप्लाई कर सकते हैं, पिंक भी अप्लाई कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, लेकिन न्यूड अच्छा लगता है। एंड uh, क्योंकि आइज़ थोड़ा सा बोल्ड था। एंड उसके बाद मैंने वाटर लाइन पे काजल अप्लाई करके थोड़ा सा स्मच कर लिया है काजल को। एंड then मैं यहाँ पे ब्लश अप्लाई कर रही हूँ अच्छी तरीके से। एंड eye makeup मेरा कंप्लीट है, बस मुझे ब्राउ बोन पे हाइलाइटर अप्लाई करना है एंड इनर कॉर्नर पे। एंड मैं मस्कारा और आई लैश लगा लूँगी। एंड अभी मैं आ, कर रही हूँ थोड़ा सा हाईलाइटिंग अपनी फेस को।
एंड eye makeup कैसा लग रहा है आप मुझे ज़रूर कमेंट पे बताना। ये थोड़ा सा नया तरीका मैंने आ, किया है, नया टाइप का कुछ eye makeup है। एंड सब पे ये eye makeup अच्छा लगेगा। जो जीन्स टॉप पहनते हो, कोई भी ड्रेस के साथ, साड़ी के साथ, कोई भी आउटफिट के साथ अच्छा लगेगा। एंड मैं यहाँ पे हाइलाइटर अप्लाई कर रही हूँ एंड then मैं सेटिंग स्प्रे से सेट कर रही हूँ अपने फेस को। एंड आईज़ थोड़ा सा बोल्ड था ना, इसी वजह से मैंने न्यूड कलर का ही इस्तेमाल किया। न्यूड अच्छा लगता है। एंड लिप बाम मैंने लगा लिया है। So here is my final look guys and आप मेरी eye makeup देख सकते हो। मैंने mascara and false eyelashes off camera लगा लिया है एंड मैंने मस्कारा ब्लू हेवन का लगाया है। एंड मैंने लिपस्टिक लगाया है एन वाई बे का, जो कि एकदम ही न्यूड पिंक कलर है, बहुत अच्छा कलर है। एंड ये eye makeup आप किसी भी आउटफिट के साथ कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा गॉर्जियस लुक है। एंड ये आप दिन के समय में भी कर सकते हो, खाली ग्लिटर अप्लाई मत कीजिएगा दिन में, तो अच्छा लगता है बहुत ज़्यादा। एंड सामने बहुत ज़्यादा फेस्टिवल आ रहे हैं, वैलेंटाइन वैलेंटाइन बहुत सारा फेस्टिवल आ रहे हैं, तो eye makeup आप देख सकते हैं। एंड uh, मुझे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। सो अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई हो, हेल्प हुई हो, आपने अगर कुछ सीखा है मुझसे, तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा मेरी वीडियो को, एंड मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास इजीली पहुंच सके। सो मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय।